नमस्कार, Vinayak cooking and craft की ओर से आप सबका हमारे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। suji ka halwa, जिसका नाम सुनते ही मुंह में पानी आने लगता है, तो आज हम बनाएंगे suji ka halwa. आप सब बनाते होंगे suji ka halwa, लेकिन एक बार मेरी ट्रिक देखिए, मैं कितने कम सामान में suji ka halwa बना के तैयार करूंगी और बहुत ही testy halwa बन के तैयार होगा। suji ka halwa बनाने के लिए हमने यहाँ पे लिया है 200 ग्राम suji, 150 ग्राम शुद्ध deshi ghee, यहाँ पे हम 8 से 10 बादाम लिए हैं, थोड़ा सा ilaechi powder और ये हमने 150 ग्राम चीनी लिया है। चीनी की मात्रा आप अपने स्वादानुसार कम या ज़्यादा कर सकते हो। तो सबसे पहले हम गैस पे पैन रखेंगे जिसमें हमें हलवा बनाना है, फिर हम उसमें घी डाल देंगे। यहाँ पे हमने पानी भी लिया है लगभग 1 लीटर, ज़रूरत के अनुसार हम पानी का यूज़ करेंगे उसमें। तो सबसे पहले हम घी को गरम करते हैं। घी हमारा गरम हो चुका है। अब हम इसमें suji डाल देंगे और इसे अच्छे से चलाएंगे। मीडियम फ्लेम पे suji को हम ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। जितनी हमारी suji अच्छे से भूनती जाएगी उतनी ही ये वजन में हल्की होती जाएगी। ये पहले से काफ़ी हल्की हो चुकी है, लेकिन अभी ये बिल्कुल अच्छे से फ्राई नहीं हुई है। अभी हम इसे और फ्राई करेंगे। और suji भुन के ब्राउन हो चुकी है। अब हम इसमें चीनी और इलायची पाउडर को ऐड करेंगे। अब इसमें पानी डालेंगे। अभी हमें इसे थोड़ा और सुखाना है। हमने लगभग इसमें 300 ml तक पानी ऐड किया है। आप थोड़ा-थोड़ा करके भी पानी डाल सकते हो, इकट्ठे आप पूरा पानी मत डालिए। आप थोड़ा-थोड़ा करके दो बार में पानी डाल के हलवे को अच्छे से पका सकते हैं। और ये हमारा हलवा बिल्कुल रेडी हो चुका है। आप देखिए बर्तन में बिल्कुल ये चिपक नहीं रहा है और ये बिल्कुल अच्छे से पक चुका है। अब हम गैस को बंद कर देंगे और गर्मा गर्म suji ka halwa बनके बिल्कुल रेडी है। आप इसे सर्व करिए, गर्मा गर्म खाइए।
हलवा के ऊपर हमने जो बादाम लिए थे उन्हें अच्छे से कट करके और थोड़ा सा क्रश करके गार्निश कर दिया है। आप अपने पसंद के अनुसार और भी ड्राई फ्रूट्स डालना चाहते हो तो डाल सकते हो। ये बहुत ही टेस्टी बना है, आप इसे ट्राई ज़रूर करिएगा। कमेंट बॉक्स में कमेंट भी करिएगा कि आपको हमारी ये रेसिपी कैसी लगी। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। अगर आपने अब तक हमारे channel Vinayak cooking and craft को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दें।